प्यम मोधी के रोट शो को लेकर ABC News समवदाता आसी शाहू ने एडिशनल पुलस कमिश्टर विपन मिश्टर से खास बात चीत की है आई जानते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा कि देश के प्रदानमंत्री नर्यनमोदी का चार तारिक को कानपुर में आगमन है और रोड शो करेंगे और दो लोग सबस्वाच सीटों के लिए प्रचार भी करेंगे हमाई सार में डेस्टनल सीपी कानपुर के बात करने के लिए विपिन मिश्टर जी इस सर किस तरीके से का मानी प्रदानमंत्री जी का चार तारिक को रोड शो होना है जिसके लिए ब्यापक पुलिस प्रबंद किये गए हैं और हम लोगोंने पूरे रोड को सेक्टर्स में बाटा हुआ है और हर सेक्टर की जिम्मेदारी पुलिस अधिक्षक अस्तर के अधिकारी को दी गई है जि करीब एक हजार हमारे सब इस्पेक्टर्स लगे हैं और पैंती सो आरक्षी लगे हैं इसके अधिरित दस कंपनी पी एसी और एटी एस की टीम भी डेटिकेटेड रूप में लगाई गई है इस पूरे कारिकरम के दोरान हम लोगोंने यातायात प्रबंदन के लिए भी इस दौरान पूरे कारिकरम में हम लोगों ने जो सहर की ट्रैफिक विवस्ता है उसको अथावत जनता को दिक्कत नहों इसका भरपूर प्रयास किया है ताकि कोई भी आदमी किसी कठनाई का सामना ना करें सर जहां से प्रदान में देकर रोट सो है वहाँ पर रेलवे क्रोसिंग के कि आपकी रेलवे अधिकारियों से हम लोग लगातार संपर्क में हैं उनसे चर्चा भी हो रही है हमारा पूरा कार केड़ और फ्लीट उसमें से सही तरीके से निकल जाए और उस दौरान पुल पर अगरमन हमारा बादित नहों इसके लिए पूरी कारियोजना हम लों ने तयार किये हैं अभी फिलहाल ऐसे ही कोई योजना नहीं है हम यह देखेंगे कि जिस समय कारिकरम हमारा सुरू होने वाला है अगर इसकूल उसके दोरान उनके कालेज आवास पढ़ते हैं तभी यह ब सुरच्छा में लगाए गई है चाहिए सीसी टीवी केमरे से भी निकराई ने किया और एटीयस में निकरानी रख रही है जो यह आता है ताकि किसी आजनी को दिक्करना हो कानपूर में कुवासियों के लिए उसका रूट डाइवर्जन की भी पूरी तरिके से प्लानिंग क कानपूर से केमरामेंन डिंपल के साथ एबी सीजनी कुछ आशिस्ता हूं